नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है बिलाल और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारी आज की एक और बहुत ही ज्यादा जबरदस्ती क्लास में। हम लोग अपनी क्लास नाइन्थ के जो हमारे प्यारे बच्चे हैं उन सभी के साथ बात कर रहे हैं और कक्षा नाइन्थ के प्यारे बच्चों के साथ बात करते हुए दोस्तों हम लोग आप सभी के सामने पेश कर रहे हैं एक हमारा नया अध्याय, काफी इंटरेस्टिंग, काफी ज्ञानवर्धक और आप देखते हैं कि काफी जबरदस्त ये हमारा चैप्टर है, है ना। और चैप्टर का नाम क्या है दोस्तों, इसको हम लोग आपके सामने रखते हैं। हमारा चैप्टर का नाम है वन, है ना। एक बार हम लोग इस चैप्टर को देख लेते हैं दोस्तों। वन समाज एवं उपनिवेशवाद इस चैप्टर का नाम है। अलग अलग बोर्ड्स में इसको वन्य और, है ना, इसको वन या फिर वन्य समाज के नाम से भी पुकारा गया है। तो कृपया करके आप नाम से नहीं घबराएं, किसी बोर्ड में इसको वन या फिर कहीं पर इसको वन्य समाज और उपनिवेशवाद के नाम से पुकारा गया है। आप देखते हैं कि जो आपका इतिहास या फिर जो हिस्ट्री वाला भाग है ना, वहां पर हमें क्या मिलता है दोस्तों, अपना ये चैप्टर देखने को मिलता है। काफी महत्वपूर्ण आपका ये अध्याय है और आप देखते हैं कि बहुत बार आपके चैप्टर से इससे संबंधित हमारे जो क्या होते हैं दोस्तों, सवाल हैं, वो पूछे जाते हैं। तो बिना समय को व्यर्थ करते हुए दोस्तों, हिस्ट्री का लेक्चर नंबर वन, वन्य और वन्य समाज और उपनिवेशवाद, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। इतिहास से ये संबंधित होगा और काफी प्यारी प्यारी बातें आपको इस चैप्टर के संदर्भ में जानने को मिलेंगी। शुरुआत करते हैं, डिस्कशन करते हैं कि दोस्तों हम लोग आप सभी के साथ किन किन चीजों को पढ़ने वाले हैं। हम लोग सबसे पहले वन्य समाज ये क्या होता है ये समझेंगे और उपनिवेशवाद का क्या मतलब होता है इसको जानेंगे। उसी के साथ साथ हम लोग उपनिवेशी शासन का जंगलों पर, वनों पर क्या असर हुआ वो समझेंगे। सबसे पहले आप सभी के लिए समझना जरूरी है कि उपनिवेश का मतलब क्या होता है। दोस्तों अगर कहा जा रहा है उपनिवेश तो इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, इसका मतलब हुआ गुलाम, है ना। अगर ये कहा जाए कि भारत जो था, हमारा भारत जो था वो अंग्रेजों का उपनिवेश था, तो इसका मतलब हम ये है कि भारत अंग्रेजों का गुलाम था। उपनिवेश का मतलब होता है किसी को गुलाम बना लेना। दुनिया के अंदर अलग अलग देशों में आप देखते हैं कि यूरोप के देशों के द्वारा उनको गुलाम बनाया गया। जैसे हमारा प्यारा भारत गुलाम बना अंग्रेजों का, ऐसे ही आप देखते हैं कि इंडोनेशिया एक देश था, उसको भी गुलाम बनाया गया था यूरोप के देशों के द्वारा। तो उपनिवेश का मतलब होता है गुलाम बनाना, है ना। और आप देखते हैं कि जब किसी देश के अंदर इन गुलाम बनाने वाले देशों ने कब्जा किया, यूरोप के इन देशों ने कब्जा किया, तो उन्होंने उन देशों में जंगलों को बहुत ज्यादा प्रभावित किया। हम लोग ये समझेंगे कि उन्होंने जंगलों को किस तरीके से नुकसान पहुंचाया, जंगलों को उन्होंने किस तरीके से प्रभावित किया और वहां के जंगलों को हटाकर बागान बनाए, क्यों बनाए, ये पूरा का पूरा चैप्टर उसी पर आधारित होगा। जैसे कि आप सभी को पता है कि ये जो हमारा चैप्टर है दोस्तों इतिहास से संबंधित है और अब तक हमने जितने भी अपने लेक्चर्स आप सभी के साथ किए हैं, चाहे फ्रांस की क्रांति हो, चाहे आप रूस की क्रांति की बात करते हैं, चाहे आप नाजीवाद और हिटलर का उदय, वो जो हमारा चैप्टर था उसके अंतर्गत हमने या तो युद्धों की बात की है, या तो हमने राजाओं की बात की है, या तो हमने बड़े नेताओं की बात की है। क्या इतिहास सिर्फ इसी से संबंधित होता है? ऐसा नहीं होता। ये जो आपका चैप्टर है ये हमें बताएगा कि दुनिया में हम देखते हैं कि आज से लगभग 200 साल पहले, 300 साल पहले जब दुनिया के बहुत से देशों को गुलाम बनाया गया था, उपनिवेश बनाया गया था, तो उन जंगलों पर और उन जंगलों में रहने वाले लोगों पर क्या प्रभाव पड़ा था, ये चैप्टर आप देखते हैं कि दोस्तों उसी पर आधारित है, है ना। तो अगर हम लोग देखते हैं कि जब भी हम लोग इतिहास पढ़ते हैं तो अक्सर इसमें हमें राजाओं के बारे में या फिर हमें दिखता है कि खासकर जो विजेता होते हैं, जो जंगों को जीते होते हैं, जो युद्धों को जीते होते हैं, उस पर टिकी होती है। लेकिन जब भी इतिहास की बात की जाती है तो वो ना सिर्फ राजाओं पर आधारित होती है, ना ही वो सिर्फ विजेताओं पर आधारित होती है, बल्कि उस समय के अंतर्गत जो साधारण लोग थे, जो आपको दिखता है कि किसान लोग थे या फिर आपको दिखता है कि जंगलों में रहने वाले लोग थे, उनसे संबंधित भी होता है। तो अगर हमें आज से 200-300 साल पहले की हम राजाओं के, महाराजाओं के, उनकी लड़ाइयों के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमारे लिए यह भी जानना आवश्यक है कि आज से लगभग 200-300 साल पहले जो लोग भारत में या फिर दुनिया के ऐसे इलाकों में रहा करते थे जिनको गुलाम बनाया गया था, उन लोगों का, साधारण जो लोग थे उनका जीवन कैसे था, उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। अगर हम लोग अपने वर्तमान समय को देखते हैं दोस्तों, आज के परिप्रेक्ष्य में हमें दुनिया के अंतर्गत गांव देखने को मिलते हैं और गांव के अंदर जो लोग होते हैं दोस्तों वो साधारण तरीके से अपने काम को करते हैं, या फिर हम लोग क्या देखते हैं दोस्तों, या फिर हमें शहर देखने को मिलते हैं। गांव और शहरों के बीच में एक और समाज हमें देखने को मिलता है जो कहलाता है हमारा कौन सा समाज दोस्तों, जिसे हम लोग कहते हैं वन्य समाज। वन्य समाज का मतलब क्या है दोस्तों, वो हमारे लोग जो जंगलों में रहते हैं। आज के समय में भी आप देखते हैं कि बहुत से हमारे आदिवासी जो लोग हैं, आदिवासी समुदाय के या फिर जो हमारी अनुसूचित जनजातियां होती हैं, वो आपको कहां पर देखती हैं दोस्तों, आप देखते हैं कि आप उन्हें जंगलों में रहते हुए देखते हैं, है ना। तो हम लोग देखते हैं कि हमारे भारत विशेष के अंतर्गत हम देखें कि शुरुआत से ही ये जो लोग थे, जो हमारे आदिवासी समुदाय के लोग रहे हैं, ये समाज के हाशिए पर रहे हैं। हाशिए का मतलब कि ये विकास में बहुत दूर रहे हैं। अगर हम आज के समय में भी देखें दोस्तों, जो शहर के लोग हैं उनका जीवन बहुत अच्छा है, शहर के लोगों से कुछ अच्छा जीवन गांव के लोगों का होता है। और सबसे पीछे अगर हम देखते हैं दोस्तों तो वो हमारे वो लोग हैं जो अभी भी जंगलों में रहते हैं। और आज से लगभग 200-300 साल पहले की बात की जाए तो उस समय में भी जो लोग थे जो जंगलों में रहा करते थे, ये जो हमारी वन्य समाज के लोग थे या फिर आपको हमारे आदिवासी समुदाय के लोग रहते हैं, ये भी आपको क्या दिखता है दोस्तों, ये जो आदिवासी समुदाय के लोग थे ये आपस में ही क्या करते थे दोस्तों, वहां रहा करते थे। और ये जो पूरा का पूरा चैप्टर है ना दोस्तों, ये हमारे को समझदार बनाता है, ये रोशनी डालता है उन मुद्दों पर कि जब भारत को गुलाम बनाया गया या फिर इंडोनेशिया को गुलाम बनाया गया तो इन देशों में रहने वाली जो आदिवासी जनता थी वो गुलामी बनने के बाद, वो भारत के गुलाम बन जाने के बाद भारत के शहर के लोग प्रभावित हुए, गांव के लोग प्रभावित हुए। लेकिन हमारे प्यारे भारत के अंदर मौजूद जो हमारे जंगलों में रहने वाले आदिवासी थे, उनके जीवन को अंग्रेजों ने किस तरीके से प्रभावित किया, उससे संबंधित हमारा ये आज का लेक्चर होने वाला है। ठीक है, तो दोस्तों इस चैप्टर के अंतर्गत हम लोग मुख्य तौर पर भारत के जो हमारे आदिवासी हैं उनकी स्थिति को बयां करेंगे, उनको डिस्कस करेंगे और उसी के साथ साथ एक क्षेत्र है जिसे हम लोग जावा के नाम से पुकारते हैं। जावा क्या है दोस्तों? इंडोनेशिया। जैसे भारत गुलाम बना था अंग्रेजों का, वैसे ही इंडोनेशिया को भी यूरोप के अलग अलग देशों के द्वारा गुलाम बनाया गया और इंडोनेशिया का एक द्वीप है, इंडोनेशिया का आप देखते हैं कि एक इलाका है जावा, वहां के भी जंगलों के बारे में हम लोग इस पर डिस्कशन करेंगे और जानेंगे कि इन जंगलों को कैसे इन गुलाम बनाने वाले देशों ने प्रभावित किया, इन जंगलों को काटा, इन जंगलों में रहने वाले जो लोग थे उनको बड़े स्तर पर आप देखते हैं कि दोस्तों प्रभावित किया। और मुख्य तौर पर हम देखते हैं कि यहां पर औद्योगिकरण हुआ। औद्योगिकरण का मतलब क्या होता है दोस्तों? आप सभी को पता है, औद्योगिकरण का मतलब होता है कारखानों का खुलना। तो बड़े लेवल पर हम देखते हैं कि दुनिया के अंदर क्या हुआ दोस्तों, हमें देखने को मिलता है कि जो यूरोप है ना, यूरोप, वहां पर क्या हुआ दोस्तों, आप देखते हैं कि कारखाने चलने शुरू हुए। यहीं पर हमें क्या दिखता है दोस्तों, यहीं पर हमें दिखता है कि सबसे पहले बिजली का आविष्कार हुआ। हुआ कि नहीं हुआ? जी हाँ। और बिजली का इन लोगों ने आविष्कार कर लिया, कारखाने खोल लिए। अब इसी कारखाने खुल जाने की वजह से आप देखते हैं कि इनको क्या जरूरत थी दोस्तों, इनको कच्चे माल की जरूरत थी। यूरोप के जो ये बड़े बड़े पावरफुल देश थे, शक्तिशाली देश थे, इन्होंने अपने वहां पर तो कारखाने खोल लिए। इन कारखानों में इनके पास मशीनें थी, लेकिन इन मशीनों में जो अगर ये सामान बनाना चाहते हैं, अगर ये कपड़े बनाना चाहते हैं, तो कपड़े बनाने के लिए जो रुई चाहिए, जो कपास चाहिए, वो भारत से लेते थे, है ना। तो कच्चे माल के लिए आप देखते हैं कि इन लोगों ने क्या किया, भारत को और उसी के साथ इंडोनेशिया को बड़े लेवल पर प्रभावित किया और इसी को हम लोग औद्योगिकरण कहते हैं। सन 1700 से सन 1900 सन सन 1700 से 1885 के दरमियान इस कालखंड में हम लोग देखते हैं कि दोस्तों दुनिया के अंदर बड़े लेवल पर चीजें हमें प्रभावित होती हुई दिखती हैं। और इस उद्योगों के लिए, इन कारखानों के लिए आप देखते हैं कि ईंधन की जरूरत थी और इस ईंधन के लिए क्या किया गया दोस्तों, लगभग 13.9 मिलियन किलोमीटर जो जंगल था उसका सफाया कर दिया गया है ना, क्योंकि अब कारखाने बन चुके हैं, इन कारखानों में कच्चे माल की जरूरत है। कच्चे माल की जरूरत है तो भाई कच्चा माल खेती करके पैदा होगा, खेत नहीं है तो जंगलों को उड़ा दो, और जंगलों को साफ करके फिर खेती की गई, वहां से कच्चा माल रुई को निकाला गया, अलग अलग चीजों को निकाला गया, फिर यूरोप भेजा गया। तो बड़े लेवल पर हम देखते हैं कि ये जो औद्योगिकरण था इसने क्या किया दोस्तों, दुनिया के अंदर से जंगलों का आप देखते हैं कि सर्वनाश कर दिया और लगभग आप देखते हैं कि 13.9 मिलियन वर्ग किलोमीटर जो था दुनिया से जंगल समाप्त हुए हैं। अच्छा, अगर हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि अब अगर हम देखते हैं कि दुनिया के कुल क्षेत्रफल के 9.3 हिस्से से जंगल साफ हो गए हैं, है ना। जैसे मैंने आपको पीछे बताया, क्या बताया भैया, हमने ये देखा कि दुनिया में लगभग 13.9 मिलियन वर्ग किलोमीटर जो जंगल थे वो साफ हो गए, यानी कि सन 1700 से अठारह तक का ये जो समय अवधि रही है, इस कालखंड में दोस्तों हम लोग देख रहे हैं कि दुनिया में बड़े लेवल पर जंगलों को काटा गया है। कितने जंगलों को काट दिया भाई? इतने जंगलों को काट दिया कि दुनिया में से लगभग दस प्रतिशत जो हमारे जंगल थे वो सफाए हो गए, उनको समाप्त कर दिया, है ना। और ये जो जंगलों को साफ किया गया, जंगलों को काट दिया गया, जंगलों को काट कर वहां पर खेती करनी शुरू कर दी गई, पेड़ों को काट दिया गया, इसी को वन विनाश कहा जाता है। पेपर में पूछा जाता है कि वन विनाश से क्या तात्पर्य है, तो दोस्तों वन विनाश से तात्पर्य है कि जंगलों को जब बड़े स्तर पर काट दिया जाता है और वहां पर फिर मानव अपने अलग अलग तरीके से कृत्य करता है, कार्य करता है, तो उसी को हम लोग वन विनाश के नाम से पुकारते हैं। और जंगलों को आप देखते हैं कि कई सदियों तक काटा जाते रहा है ना, लगभग सौ सालों का यह हमें कालखंड देखने को मिलता है दोस्तों। आप देखते हैं कि लगभग सौ सालों से भी ज्यादा का हमें यह समय देखने को मिलता है। और इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि दुनिया बड़े लेवल पर आपको प्रभावित होते हुए दिखी। एक आंकड़ा आपके सामने रखा गया है कि सन 1600 के अंतर्गत अगर हम देखें, जो हमारा प्यारा भारत था ना, भारत के अंतर्गत आप देखते हैं कि जो छठा भाग था वो खेती के लिए इस्तेमाल होता था। लेकिन आप देखते हैं कि ये बढ़कर आप देखते हैं कि क्या हो गया, फिर 50 परसेंट भारत की जमीन पर आप देखते हैं कि क्या होने लगा, खेती होने लगी। देखिए कितनी अजीब बात है कि सन 1600 की अगर हम लोग बात करते हैं तो उस समय तक हम देखते हैं कि भारत में जो भारत की जमीन का छठवां हिस्सा था, है ना, टोटल जो भारत है उसका जो सिक्स्थ पार्ट होगा उस पर हम लोग खेती किया करते थे। लेकिन आप देखते हैं कि अंग्रेज भारत में आ जाते हैं और सन 1700 से हम देखते हैं कि औद्योगिकरण की शुरुआत हमें होती हुई दिखती है और 1895 तक आते आते हम देखते हैं कि भारत के अंदर से लगभग 50 प्रतिशत जंगल खत्म हो गए। क्यों खत्म हो गए? अब इन जंगलों पर अंग्रेजों ने खेती करानी शुरू कर दी, क्योंकि खेती से उनको ज्यादा फायदा होता था, जंगलों से नहीं। तो बड़े स्तर पर हम देखते हैं कि भारत के अंदर से जो हमारे जंगल थे उनका सफाया किया गया। अब यहां पर हम लोग देखते हैं दोस्तों, ये जो औपनिवेशिक शासन थे या फिर ये जो अंग्रेज लोग भारत के अंदर आए थे, इन्होंने जंगलों को किस स्तर तक परेशान किया, किस जबरदस्त तौर पर हम देखते हैं प्रभावित किया है, इसको हम लोग यहां पर समझने की आप सभी के साथ चेष्टा करेंगे। हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में उपनिवेशकों का मानना था। देखिए दुनिया के अंदर अगर बात की जाती है कि सिर्फ क्या भारत और इंडोनेशिया ही गुलाम बने थे, ऐसा नहीं था। ऑस्ट्रेलिया हुआ, अफ्रीका के बहुत से देश हुए, यहाँ तक कि अमेरिका हुआ, इन सभी देशों को गुलाम बनाया गया था। और यूरोप के ही देशों ने, जर्मनी हुआ, फ्रांस हुआ, स्पेन हुआ, पुर्तगाल हुआ, है ना, इंग्लैंड हुआ, अंग्रेज जो थे, इनके द्वारा ही आप देखते हैं कि दुनिया के अधिकतर देशों को गुलाम बनाया गया था। और ये जो यूरोप के देश थे जो दूसरे देशों को गुलाम बना रहे थे, उनके लिए क्या था दोस्तों, ये सिर्फ उन देशों में क्या उन देशों को बेहतर करने के लिए आए थे। अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या अंग्रेज जो हमारे प्यारे भारत के अंतर्गत आए थे वो हमारे भारत को बेहतर बनाने के लिए आए थे, हमारे भारत में रेलवे को बनाने आए थे, हमारे भारत के अंदर लोगों के घरों को मजबूत बनाने आए थे, हमारे भारत के अंदर सड़कों को पक्का बनाने आए थे, ऐसा करने नहीं आए थे। अंग्रेजों का या फिर किसी भी उपनिवेशक का सिर्फ यही उद्देश्य था, लूटो, जितना लूट सकते हो लूटो, जितना फायदा उठा सकते हो फायदा उठाओ। और आप देखते हैं कि इन्होंने इसी उद्देश्य की पूर्ति के लिए भारत और दुनिया के अलग-अलग देशों में जहां पर ये कब्जा कर रहे थे वहां के क्षेत्रों को लूटना शुरू किया, उनको शोषित बनाया, उनका शोषण करना शुरू किया। आप देखते हैं कि दोस्तों इनका जो मुख्य उद्देश्य था वो क्या था, ये किसी भी देश में अगर कब्जा कर रहे थे तो उसका मुख्य उद्देश्य था व्यवसायिक उद्देश्य, क्या बिजनेस पर्पज से ही तो कब्जा किया था। भारत को हम लोग सोने की चिड़िया कहा करते थे। क्यों कहते थे? क्योंकि भारत एक ऐसा देश है हमारा प्यारा जहां पर हमें हर एक प्रकार की स्थलाकृति देखने को मिलती है। स्थलाकृति का मतलब हमारे यहां पर पर्वत भी हैं, पठार भी हैं, मैदान भी हैं, रेगिस्तान भी हैं, द्वीप समूह भी हैं। भारत के पास हमारे चारों मौसम हमें देखने को मिलते हैं, सर्दी, गर्मी, बरसात और सावन, चारों बेहतरीन जो हमारे मौसम है वो हमारे प्यारे भारत के अंतर्गत हमें देखने को मिलते हैं। और इसी वजह से यहाँ पर अलग अलग प्रकार की फसलें उगाई जा सकती हैं। सर्दी सर्दी के इलाकों में सर्दी वाली फसलें, गर्मी के इलाकों में गर्मी वाली फसलें, ऐसे भारत के अंदर आप देखते हैं कि उगाई जाती रही। और इसीलिए हमारा भारत आपको सोने की चिड़िया के तौर पर दिखा करता था। और बिजनेस के पर्पज से लें, व्यापारिक फायदे के लिए जब ये भारत आए अंग्रेज तो इनको दिखा कि भाई इतनी अच्छी जमीन, इसको तो हमें क्या करना है दोस्तों, कब्जा करना है। और फिर उन्होंने शुरू में व्यापारी बनकर आए और धीरे धीरे भारत में फूट डालो शासन करो की नीति को अपनाकर एक राजा को दूसरे राजा से लड़वाया, एक धर्म के व्यक्ति को दूसरे धर्म के व्यक्ति से लड़वाया, एक जाति के व्यक्ति को दूसरी जाति के व्यक्ति से लड़वाया। भारत के लोग आपस में लड़ते रहे और फिर उन्होंने भारत पर कब्जा करना शुरू कर लिया। और अंग्रेजों का वास्तविक उद्देश्य था कि भाई इस जगह पर कब्जा करना है और अपना बिजनेस बढ़ाना है। इन लोगों ने क्या किया दोस्तों, भारत से आप देखते हैं कि जूट है ना, जूट यानी कि जो पटसन होता है, गेहूं अगर आप देखते हैं दोस्तों, कपास जिसे हम लोग रुई या फिर कपड़े बनाने के लिए प्रयोग में लाते हैं, इन फसलों को इन्होंने भारत के अंदर बड़े स्तर पर उगवाना शुरू किया। और आप देखते हैं कि यूरोप जो था, जहां से ये आए थे, यहां की जो शहरी आबादी थी ना, इनके इलाके की जनसंख्या भी बढ़ने लगी थी। तो अपनी जनसंख्या का पेट भरने के लिए भी इनको अनाज की जरूरत थी। और आप देखते हैं कि इन्होंने इसी वजह से जिन देशों को गुलाम बनाया था ना, वहां से ये क्या करते थे, अपनी जनता का पेट भरने के लिए वहां से अनाज को भी उगवाया करते थे, है ना। अब देखते हैं दोस्तों कि जो यूरोप था, है ना, इसकी जनसंख्या तेजी के साथ बढ़ती हुई जा रही थी। यूरोप के अंतर्गत धीरे धीरे जो जनसंख्या थी वो तेजी से बढ़ती गई और फिर इसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती गई। और जितने लोग थे उतना ज्यादा आप देखते हैं कि अनाज का उत्पादन यूरोप में नहीं हो रहा था। इसीलिए उन देशों की तरफ ये जाते हैं, है ना, दूसरे देशों की तरफ ये जाते हैं जहां की जलवायु अच्छी है, जहां पर ज्यादा उत्पादन आप देखते हैं कि हो गया। जो शहरी आबादी थी यूरोप की, उनको आप देखते हैं दोस्तों कि पेट भरने के लिए अच्छी तरीके से आप देखते हैं कि अनाज नहीं मिल पा रहा था, खाना नहीं मिल पा रहा था। और तेजी से जो वहां पर यूरोप के अंदर क्या हो रहा था, औद्योगिकरण हो रहा था। औद्योगिकरण का मतलब है कि वहां पर कारखाने तो खुल गए थे, लेकिन कारखानों में लोगों का लोग काम कर रहे थे, काम करने के बाद उनको बहुत कम पैसा मिलता था, ये आप देखते हैं कि मिल पा रहा था। और उसी के साथ साथ यूरोप के अंदर कारखाने तो थे, मान लीजिए कि आ, कपड़े को बनाने का कारखाना है, है ना, अगर आपको कपड़े को बनाना है तो उसके लिए आप क्या देखते हैं कि दोस्तों आपके पास मशीनें होनी चाहिए। जी हाँ, मशीनें हैं।
अब भाई मशीनें तो हैं, लेकिन मशीनों के जरिए क्या मैं कपड़े बना लूंगा? नहीं, मुझे कच्चा माल चाहिए होगा। कच्चा माल का मतलब कि मुझे कपास चाहिए होगा, रुई चाहिए होगी। आप देखते हैं कि इन देशों के पास रुई उपस्थित नहीं थी, कच्चा माल उपस्थित नहीं था, इसीलिए आप देखते हैं पहला उद्देश्य कि किसी भी देश को गुलाम बनाया गया अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए, बिजनेस करेंगे, है ना। और दूसरी थी कि हमारे जो जनता थी वो यानी कि यूरोप के जो देशों के लोग थे उनकी भूख को मिटाने के लिए भी आप देखते हैं कि दूसरे देशों को आप देखते हैं कि गुलाम बनाया गया। सन 1800 से सन 1920 के दरमियान अगर हम लोग देखें, हमारे देश के अंदर जो खेती की जमीन थी वो 6.7 हेक्टेयर का उसके अंदर इजाफा हुआ, यानी कि हमने अपने देश में खेतों को ज्यादा बनाया। सर ये खेत कहां से बन गए? भाई खेत ज्यादा बनाने का मतलब है कि हमने क्या कर दिया दोस्त, हमने जंगलों को साफ कर दिया, जंगलों को काट दिया, क्योंकि अंग्रेजों के हिसाब से जंगल है, पेड़ वेड़ है, जानवर यहां रहते हैं, आदिवासी लोग यहां रहते हैं, ये हमारे किस काम के। और आप देखते हैं कि अंग्रेजों को दिखा कि भाई हमारा फायदा तो है कि हमें रुई चाहिए, हमें कपास चाहिए, हमें पटसन चाहिए, हमें गेहूं चाहिए, तो खेतों को उन्होंने बसाया और जो जंगल थे उनको उन्होंने उजाड़ दिया। और बड़े तौर पर आप देखते हैं कि भारत में इस कालखंड में सन 1820 से 1920 के दरमियान भारत में लगभग 6.7 मिलियन हेक्टेयर का जो खेत थे वो हमें बड़े स्तर पर पैदा होते हुए दिखे। अच्छा, अगर हम लोग देखते हैं दोस्तों कि जो हमारी 20वीं सदी की शुरुआत होती है, 20वीं सदी की शुरुआत का मतलब क्या है दोस्तों? हम लोग देखते हैं कि 20वीं सदी की शुरुआत का मतलब है कि सन 1900 की बात यहां पर हम लोग होते हुए देख रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि जो हमारी 20वीं सदी की शुरुआत थी उस समय के अंतर्गत इंग्लैंड जो था ना, वहां पर आप लोग देखते हैं कि जो वहां पर ओक के पेड़ होते थे वो तेजी से समाप्त होते गए, है ना। इंग्लैंड के अंदर ये कुछ इस प्रकार का पेड़ होता है, ओक का पेड़, और इस पेड़ की कमी इंग्लैंड के अंदर हमें आते हुए दिखती है दोस्तों। अब इसके साथ आप देखते हैं कि ये जो पेड़ था ना, ये काफी ज्यादा आप देखते हैं कि मजबूत हुआ करता था और इस पेड़ के जरिए उस समय अलग-अलग चीजों को बनाया जाता था। उस समय आप देखते हैं कि जो ब्रिटेन के अंदर जहाज थे, है ना, जहाजरानी उद्योग का मतलब क्या हुआ, उस समय तक अगर एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र तक समुद्री यात्रा करनी होती थी तो लकड़ी के ही बड़े-बड़े पानी के जहाज हुआ करते थे और उन लकड़ी के जहाजों को बनाने के लिए लकड़ी या फिर पेड़ की जरूरत होती थी। और ब्रिटेन के अंदर आप देखते हैं कि दोस्तों पेड़ समाप्त होते गए, वहां पर पेड़ समाप्त होने लगे और इसीलिए जो अंग्रेज थे वो अपनी नौसेना को मजबूत करना चाहते थे। वो चाहते थे कि उनके पास पर्याप्त मात्रा में जहाज रहें जिसकी वजह से वो भारत और दूसरे गुलाम बनाए हुए जो देश हैं वहां पहुंच सकें और उनसे सामान को ला जा, ले आ सकें अपने देश के अंदर। तो आ, साल 1900 के आसपास या फिर 20वीं सदी की शुरुआत में ही हम देखते हैं कि इंग्लैंड के अंदर जो ओक पेड़ था उसकी कमी होने लगती है। इस वजह से इंग्लैंड में जो पानी के जहाज थे उसका जो बिजनेस था वो प्रभावित होता है। अब जरूरत पैदा होती है, भाई क्या हमें लकड़ी का इंतजाम करना होगा। इंग्लैंड के जो लोग थे, अंग्रेज जो लोग थे, उनको क्या होता है दोस्तों, बड़े स्तर पर पेड़ की जरूरत होती है और उनको क्या दिखता है, भाई वो भारत आ चुके थे। और आप क्या देखते हैं दोस्तों, भारत एक ऐसी जमीन है जहां पर बड़े स्तर पर जंगल हुआ करते थे और अंग्रेजों को दिखता है कि ये इतने जबरदस्त जंगल हैं, इनका क्या कर दो दोस्तों। आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने इन जंगलों को क्या कर दिया दोस्तों, अच्छे स्रोत के तौर पर देखा। इनको लगा कि भाई ये तो सोना ही सोना है, यहाँ तो ये जो पेड़ है इनको काट दो। और बड़े स्तर पर आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने अपने पानी के जहाज बनाने के लिए भारत में क्या कर दिया दोस्तों, पेड़ों को कटवाने का ऑर्डर दे दिया। और बड़े स्तर पर भारत में क्या किया गया दोस्तों, पेड़ों को काटा गया। तो सबसे पहले पानी के बड़े बड़े जहाज बनाने के लिए आप देखते थे कि भारत से क्या किया गया, जो हमारे जंगल थे उनको सफाया किया गया। और खेती के लिए, या फिर आप देखते हैं क्योंकि उनको अपने लोगों का पेट भरना था, बिजनेस के लिए दूसरे देशों से सामान बेचना था, है ना, उनको कपास की जरूरत थी अपने कारखानों के लिए, तो उन्होंने क्या किया खेती के लिए। उसी के साथ साथ आप लोग देखते हैं कि पानी के जहाज के लिए भारत में जंगलों को समाप्त करना शुरू किया। उसी के साथ साथ साल 1850 के दशक की अगर हम लोग बात करते हैं दोस्तों, तो हम लोग ये देखते हैं कि इस समय तक भारत के अंदर रेलवे का विस्तार या फिर दुनिया के अलग अलग देशों में रेलवे सिस्टम आने लगा था, है ना। अब आप देखते हैं कि जब भी रेल की पटरी बिछाई जाती है, अगर आप लोग देखें दोस्तों कि जब भी रेल की पटरी बिछाई जाती है तो इस रेल की पटरी के बीच में होता है एक स्लीपर, है ना। ध्यान से देखिएगा, ये रेल की पटरी है दोस्तों, उसके बीच में आप लोग क्या देखते हैं कि एक लकड़ी का फट्टा इस तरीके से बिछाया जाता है। ये हमारा लोहा है, है ना, ये हमारा लोहा है जिसपे रेल गुजरती है। आप देखिए दोस्तों कि ये हमारा लोहा है, इसके बीच में पहले के समय में आप देखते हैं कि दोस्तों लकड़ी का फट्टा बिठाया जाता था जो रेल की पटरी को मजबूती से बांधे रखता था। आज के समय में तो उसकी जगह हम देखते हैं कि हमने सीमेंट के या फिर और तरीके के जो हमारे उपकरण है, लोहे के उपकरण है, उनका प्रयोग करना शुरू किया। लेकिन पहले समय में ये जो स्लीपर्स होते थे दोस्तों, जो रेलवे की पटरी को मजबूती से बांधते थे, वो लकड़ी के हुआ करते थे, है ना। और पहली वजह तो हमने देख ली खेती के लिए, दूसरी वजह हमने देख ली पानी के जहाज के लिए, और तीसरी वजह है जिसकी वजह से जंगलों को समाप्त किया गया, वो है दोस्तों कि ये जो रेलवे की पटरी है ना, इसको बिछाने के लिए आप देखते हैं कि जो स्लीपर था, जो इसको मजबूती से बांधा करता था, आप देखते हैं कि इन स्लीपरों की बहुत ज्यादा जरूरत हुई, क्योंकि रेलवे लाइन बिछानी थी अंग्रेजों को, भारत के हर एक इलाके तक अंदर से अंदर जाना था, वहां से संसाधनों को लूटना था और फिर अपने देश में पहुंचाना था। रेलवे लाइन बिछानी थी, रेलवे लाइन को बिछाने के लिए रेल को मजबूती प्रदान करने के लिए स्लीपर की जरूरत थी, स्लीपर लकड़ी से बनेगा, और इसीलिए उन्होंने भारत के क्या किया दोस्तों, आप देखते हैं कि जो हमारे जंगल रहे थे उनको बिछा, उनको काटना शुरू कर दिया। अगर देखें दोस्तों कि एक मील तक रेल की पटरी बिछाने के लिए सन सत्रह साठ, सत्रह सौ, आप देखते हैं कि जब भी एक मील आपको लगभग अगर एक मील तक रेल की पटरी को बिछाना है तो लगभग 2000 स्लीपर की जरूरत आपको उसके अंतर्गत पड़ जाया करती थी। सन 1890 के आंकड़े यहां पर दिए गए हैं और बताया गया है कि 2500 किलोमीटर रेलवे लाइन बिछाई जा गई थी कि भैया अगर एक मील अगर आपको रेल की लाइन बिछानी है तो 2000 आपको स्लीपर चाहिए, लकड़ी के फट्टों की जरूरत होगी। और आप देखते हैं कि सन 1890 तक आते आते जो हमारा पूरा का पूरा भारत रहा था वहां पर 2500 किलोमीटर के आसपास आप देखते हैं, और दुनिया के अलग-अलग देशों में आप देखते हैं कि जो रेलवे लाइन थी वो बिछाई जा चुकी थी। और इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये जो स्लीपर बनाने के लिए लकड़ी के पेड़ थे उन्होंने क्या किए दोस्तों, भारत के अंतर्गत ही आप देखते हैं कि काटे और फिर इन लकड़ी के पेड़ों के पे, पे, पेड़ों को काटकर उन्होंने स्लीपर को बनाना शुरू किया, है ना। तो यहां तक के बिंदु को तो हमने बहुत सरलता के साथ आप सभी के समक्ष रखा। आगे बढ़ना शुरू करते हैं दोस्तों, यहाँ पर एक शब्द रखा जा रहा है बागान। अब ये बागान शब्द क्या है और बागान से क्या तात्पर्य है, इसको एक एक कर कर अब हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। हम देखते हैं कि जो हमारे ये अंग्रेज लोग थे ना, इन्होंने चाय, कॉफी और रबड़ उगाने के लिए बागान लगाने की शुरुआत की। भारत के अंदर से इन्होंने गेहूं को उगवाया पेट वेट भरने के लिए, बेचने के लिए, है ना, कपास की उगाते थे कपड़े पैदा करने के लिए, कपड़े को बनाने के लिए। उसी के साथ साथ भारत की जमीन एक ऐसी जमीन थी जो उत्पादकता में बहुत ही बेहतरीन थी। और आप क्या देखते हैं दोस्तों, आप ये देखते हैं कि अंग्रेजों के द्वारा भारत के अंदर जो हमारे ये बागान रहे थे ना दोस्तों, आप देखते हैं कि इन बागानों के अंतर्गत अंग्रेजों ने क्या किया दोस्तों, आप देखते हैं कि यहां पर अपने काम को लगाना शुरू किया। इन्होंने भारत के अंदर कुछ और फसलों को उगवाना शुरू किया और इनको खेतों में नहीं, इनको बागानों में लगाना शुरू किया। अब ये खेत और बागान में क्या फर्क होता है, यहां पर इसको हम लोग डिस्कस करते हैं। आप देखते हैं कि यूरोप के अंदर जो बागान मालिक थे उन्होंने क्या किया दोस्तों, यहां पर आना शुरू किया। बेसिकली बागान के अंदर क्या होता है दोस्तों कि जो बाग होते हैं, बाग को ही हम लोग बागान कहते हैं। जैसे आम का बाग है ना, फलों के बाग होते हैं, आपने देखा होगा। तो जो बाग का बड़ा रूप होता है उसे ही हम बागान कहते हैं। और इस बागान के अंदर आप देखते हैं कि मुख्य तौर पर ये खेतों से अलग होते हैं। यहाँ पर और बेहतर तरीके से आप देखते हैं कि फसल को उत्पादित किया जाता है। और इसके लिए आप देखते हैं कि जब भारत के अंदर ये डिसाइड हुआ अंग्रेजों के द्वारा कि भारत में चाय, कॉफी और रबड़ को पैदा किया जाएगा, तो इन्होंने क्या किया, यहाँ पर ना इन्होंने चाय के बाग बनाए, भारत के अंदर कॉफी के बाग लगाए और भारत के अंदर इन्होंने रबड़, जो रबड़ होता है ना दोस्तों, वो पेड़ से हमें निकलता है। तो आप देखते हैं कुछ इस तरीके से पेड़ से निकलता है। तो पेड़ से निकलने के लिए उन्होंने रबड़ के भी आप देखते हैं कि भारत के अंदर इन्होंने रबड़ के बागों को भी निर्मित किया। किसके द्वारा दोस्तों, आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने भारत में आए और यूरोप के अंदर जो बागों के मालिक थे उनसे कहा कि तुम भारत आ जाओ, भारत की जमीन बहुत अच्छी है। तो बड़ी मात्रा में जो यूरोप के बागों के मालिक थे वो भारत में आते हैं, भारत से जंगलों को साफ कर देते हैं और फिर यहाँ पर बागों को लगाना शुरू कर देते हैं। अच्छा, अब यहां पर आप देखते हैं कि कहानी के अंदर एंट्री होती है एक व्यक्ति की। भैया जी ये व्यक्ति कौन है, इसको हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों। हम देखते हैं कि हमारे भारत में जो वन संसाधन था वो ठीक से नियंत्रित करने के उद्देश्य से अंग्रेजों ने क्या किया, डॉयट्रिच बेंडिस, इस व्यक्ति का नाम क्या है दोस्तों, इस व्यक्ति का नाम है डॉयट्रिच बेंडिस, है ना। अब ये जो डॉयट्रिच बेंडिस है दोस्तों, आप देखते हैं कि ये एक जर्मन व्यक्ति था। इसको अंग्रेज क्या करते हैं दोस्तों, भारत बुलाते हैं और इसको इंस्पेक्टर जनरल ऑफ फॉरेस्ट नियुक्त करते हैं। इसको भारत के अंदर जितने भी जंगल हैं उसका सबसे बड़ा अधिकारी बना दिया जाता है, है ना। और इस व्यक्ति को क्या काम दिया जाता है दोस्तों, ये जो बेंडिस था इसने एक नया सिस्टम लागू किया और इस सिस्टम के जरिए आप देखते हैं कि इसने क्या किया, जो जंगल के संसाधन थे, जो हमारे जंगल के पेड़ थे, उनको क्या किया दोस्तों, संरक्षित और परिशिक्षित करना शुरू किया। और इसी से संबंधित आप देखते हैं कि सन 1864 में भारत में इंडियन फॉरेस्ट सर्विस को शुरू किया गया। इंडियन फॉरेस्ट सर्विस का मतलब होगा, आप देखते हैं कि ये भारत में ऐसे अधिकारियों को चुनते थे अंग्रेज जो भारत में जंगलों को सुरक्षित रखेंगे। और उसी के साथ फिर भारत में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट भी अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया अठारह में। तो अठारह में भारत में अंग्रेजों ने इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बनाया, वो क्या था वो आगे देखेंगे, और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस भी 1864 में शुरू की गई। ये व्यक्ति कहानी के अंदर आ गया जिसको अंग्रेजों ने बुलाया और इसको कहा कि तुम अब भारत के जंगलों को इस तरीके से तैयार करो कि जिससे हमें ज्यादा से ज्यादा फायदा हो सके और भारत के जंगलों के अंदर मौजूद जितने भी संसाधन है ना उनका फायदा हमें मिले। कुछ ऐसी तरकीब बताने की बात आप देखते हैं कि इसको दी जाती है, बेंडिस को दी जाती है। फिर आप क्या देखते हैं दोस्तों कि ये क्या करता है दोस्तों, आप देखते हैं कि ये लोग जो थे ये मुख्य तौर पर अंग्रेज और मिस्टर बेंडिस जो थे दोस्तों 1865 में एक कानून बनाते हैं जिसे इंडियन फॉरेस्ट एक्ट कहा जाता है। इंडियन फॉरेस्ट एक्ट का मतलब क्या हुआ कि भारत के जंगलों से संबंधित कानून, है ना। और इस कानून के तहत क्या किया जाता है दोस्तों, इस कानून के तहत बड़ी ही अजीब बातें की जाती हैं। सबसे पहली अजीब बात क्या होती है दोस्तों, ये कह दिया जाता है कि अगर भारत के लोग, अगर भारत के लोग जंगलों में जाएंगे अपने जानवरों को लेकर, मवेशी का मतलब हुआ कि अगर मैं जंगल के पास रहता हूं और मेरे पास कोई जानवर है तो मैं जान, जानवरों को लेकर जंगल में नहीं जा सकता, मैं जा, मैं जा, क्या नहीं कर सकता दोस्तों, मैं पेड़ नहीं काट सकता, मैं जंगल से मौजूद कोई और पदार्थ नहीं ले सकता, ना तो पेड़ ले सकता हूं काट सकता, ना तो फूल पत्ती को ले सकता हूं, ना तो फल को ले सकता हूं। तो अंग्रेजों ने भारत की जमीन पर मौजूद जो जंगल थे, जो भारतीयों के थे, भारतीयों के ही उनके प्रयोग करने पर प्रतिबंध लगा दिया। हम अपने जानवरों को उन जंगलों में चरा नहीं सकते थे। भारत के लोग अपने ही पेड़ों से, अपने ही जंगल के जंगल जो थे उनसे पेड़ों को नहीं काट सकते थे। भारत के लोग नहीं काटेंगे, अंग्रेज काटेंगे, ये बात आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने कही। और भारत के लोग ही इन जंगलों से पेड़ को या फिर फल फूल को प्राप्त नहीं कर सकते थे। कुछ इस तरीके के आप देखते हैं कि इन्होंने इस कानून के तहत ये जो बनाया था ना इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1865 में, इसके तहत बना दिया और ये कह दिया कि अगर कोई इसको नहीं मानेगा तो ये इलीगल है। ये कानून बना दिया, अगर कोई तोड़ेगा या फिर जानवरों को लेके जाएगा तो उसको दंड घोषित किया जाएगा, उसको दंड दिया जाएगा, उसको सजा दी जाएगी, है ना। तो इस तरीके से भारत के लोगों के जो जंगल के संसाधन थे, अंग्रेजों ने उनको अपने तहत और अपने पास करने के लिए इस कानून को बनाया। अब आप देखते हैं दोस्तों कि यहां पर अंग्रेजों ने एक और तरकीब को चुना जिसे हम लोग किस नाम से पुकारते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं वैज्ञानिक वानिकी। अब ये वैज्ञानिक वानिकी क्या है दोस्तों, इसको समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके अंतर्गत आप लोग देखते हैं कि जो प्राकृतिक वनस्पति होती है, प्राकृतिक वनस्पति का मतलब अगर आपने जंगल को देखा होगा तो जंगल में हर तरफ ही आपको पेड़ लिखे हुए दिखते हैं, चारों तरफ पेड़ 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 आपको दिखते हैं। लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया दोस्तों, अंग्रेजों ने कहा कि भैया जी ये जो जंगल है जहां पर चारों तरफ पेड़ पेड़ होते हैं ये नहीं चलेगा, इससे हम देखते हैं कि इससे ना हमें ज्यादा फायदा नहीं होता। इसके तहत अंग्रेजों ने क्या किया दोस्तों, एक नए तरीके से जो बाग थे उनको बनाना शुरू किया, है ना। और इसी को क्या कहा गया दोस्तों, इसी को मोनोकल्चर का नाम दिया गया। इसके तहत उन्होंने क्या किया कि अगर एक पेड़ यहां पर लगाया गया है तो उसी के बराबर में आप देखते हैं कि दूसरा पेड़ लगाया जाएगा। लाइन के अंतर्गत इन्होंने क्या किया दोस्तों, लाइन के अंदर एक समानांतर लाइन के अंदर इन्होंने पेड़ों को लगाने की कोशिश की, है ना। इससे क्या हुआ दोस्तों, इससे आप देखते थे कि आ, उन पेड़ों को सुरक्षित रख पाना इनके लिए सरल हुआ। इस पेड़ों, इन पेड़ों से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा ये लोग उठा पा रहे थे, है ना? तो इसी को इन्होंने क्या किया दोस्तों, जो प्राकृतिक तौर पर उगाए जाते थे ना जंगल थे, उनको उन्होंने सही नहीं माना, उसके बदले इन्होंने लाइन के हिसाब से जो पेड़ों को लगाया जाता है उसको लगाना शुरू किया। अब ये जो इस तरीके से पेड़ लगाए जाते हैं ये पर्यावरण के लिए अच्छे नहीं होते भाई, है ना? पर्यावरण तो अपने हिसाब से, नेचर तो अपने हिसाब से कहीं से भी कोई भी चीज़ पैदा करती है और फिर उसका संतुलन बनाती है। जब लेकिन मनुष्य जब उसमें हस्तक्षेप करता है तो ये पर्यावरण के लिए, नेचर के लिए सही नहीं होता। इससे जमीन की शक्ति कहीं ना कहीं हमें कमजोर होते हुए दिखती है, है ना? अब आप देखते हैं कि अंग्रेजों ने ये जो इंडियन फॉरेस्ट एक्ट बनाया था, भारत से संबंधित ये जो कानून अंग्रेजों के द्वारा बनाया गया था, इसमें भी दो बार आप देखते हैं कि संशोधन या फिर बदलाव किया गया। सबसे पहले हम देखते हैं कि 1888 1878 में इस कानून में बदलाव हुआ और उसके बाद आप देखते हैं कि साल 1927 में भी इस कानून के अंदर भारत के इस कानून में इंडियन फॉरेस्ट एक्ट में बदलाव हुआ। सबसे पहले जो सत्रह सौ सेवनटीन एटी एट में, सेवनटीन एटी एट में अंग्रेजों ने जो इस कानून में बदलाव किया था, संशोधन किया था, उसके तहत भारत में जितने भी हमारे वन या फिर जंगल हैं उनको तीन कैटेगरी में अंग्रेजों ने बांट दिया। सबसे पहली कैटेगरी कहलाती थी कौन सी दोस्तों? ऐसे हमारे भारत के जंगल जो आरक्षित थे। दूसरे जंगल जो भारत के थे उनको सुरक्षित जंगल कहा गया और तीसरे जो भारत के जंगल थे उनको उन्होंने ग्रामीण जंगलों के नाम से पुकारा। अब ये क्या है? आरक्षित जंगल, सुरक्षित जंगल, ग्रामीण जंगल, इसे हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, है ना? तो भैया ऐसे भारत के अंदर जंगल जहाँ पर आप देखते हैं कि बहुत ही जबरदस्त, बहुत कीमती, बहुत मजबूत लकड़ी मिला करती थी और जहाँ से उन लकड़ी से अंग्रेजों को बहुत ज्यादा फायदा हो सकता था, ऐसे जंगलों को अंग्रेजों ने आरक्षित जंगल कह दिया और ये कह दिया कि इन जंगलों में कोई भी भारत का व्यक्ति नहीं जा सकता, ये सिर्फ हमारी आ, आ, हमारे जंगल हैं, है ना? थे भारतीयों के, भारत के लोगों को ही भारत के जंगलों में जाने से प्रतिबंधित कर दिया। और आप कहते हैं कि उसी के साथ साथ अंग्रेज ये कहते हैं कि अब उन जंगलों पर जितने भी लकड़ियाँ होंगी, जितने भी संसाधन होंगे वो हमारे पास रहेंगे, है ना? जो सबसे बेहतरीन उन्नत किस्म के जंगल थे उनको आरक्षित वन की कैटेगरी के अंतर्गत रखा गया और उनमें कोई भी भारत का व्यक्ति नहीं आ जा सकता था और उन जंगलों से कोई भी आप नहीं कर सकते थे कि कोई भी चीज आप उनसे प्राप्त नहीं कर सकते थे, है ना? उनको आरक्षित जंगलों की कैटेगरी में रखा गया था, ठीक है। उसी के साथ साथ आप देखते हैं दोस्तों ते ये तो हमारे कौन से थे, आरक्षित जंगल कहलाते थे। और जो सुरक्षित और ग्रामीण जंगल थे दोस्तों उन्हीं पर, और जो सुरक्षित और ग्रामीण जंगल थे तीन कैटेगरी में बांटा था ना, है ना? आरक्षित जंगल जो सबसे बेहतरीन जहाँ पर पेड़ थे, सुरक्षित जंगलों में और ग्रामीण जंगलों में ऐसे पेड़ हुआ करते थे जो काफी ज्यादा आप देखते हैं कि सामान्य थे, जो ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं हुआ करते थे। तो जो गाँव की जनता थी या फिर जो हमारे आदिवासी लोग थे, वो सिर्फ़ अब सुरक्षित जंगलों में या फिर जो ग्रामीण जंगलों की कैटेगरी बनाई गई थी, उन्हीं से अपने काम को पूरा किया करते थे। उसी के साथ साथ आप देखते हैं कि जो जंगल के आसपास रहने वाले लोग सदियों से इन जंगलों में जाते थे। भाई ये तो इनके घर थे, इन जंगलों से वो औषधि यानी कि अपनी दवाइयाँ बनाते थे, जलाने के लिए लकड़ियों को प्राप्त करते थे, फल फूल को प्राप्त करते थे और वो जो जंगल थे, जो आरक्षित जंगल अंग्रेज़ों ने कहे, वो इन लोगों के लिए घर थे। अब इन्हीं को इन्हीं के घरों से बाहर निकाल दिया गया, है ना। ये जो नए नियम बनाए गए 1878 में और इन्हीं को इन्हीं के घरों से आप देखते हैं कि इस कानून के तहत बाहर निकाल दिया गया। और अगर कोई छुप के इन जंगलों में जाता और लकड़ियाँ चुराने की कोशिश करता तो अंग्रेज़ उसको पकड़ लेते और उसको क्या करते दोस्तों, आप देखते हैं कि उसको दंडित किया जाता था, है ना। अंग्रेज़ों ने क्या किया दोस्तों, गार्ड लगा दिए इन पेड़ों, इन जंगलों के बाहर फॉरेस्ट गार्ड लगा दिए कि अगर कोई इनके अंदर जाता तो वो उनको पकड़ लेते और फिर आप देखते हैं कि उनको अपमानित किया जाता और दंडित भी किया जाता। तो कुछ इस तरीके से आप देखते हैं कि भारत के अंदर पूरी की पूरी स्थिति हमें देखने को मिलती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ तक तो हमने समझा कि वन्य समाज और उपनिवेशवाद क्या है। अभी तक हम लोग सिर्फ़ भारत के संदर्भ में देख रहे हैं और अब तक हमने ये समझा है कि अंग्रेज़ भारत में आने के बाद कैसे भारत के जंगलों को अपने अधीन कर रहे हैं और भारत के लोगों को उनकी ही जमीनों पर मौजूद जो जंगल हैं उसी में जाने से रोक रहे हैं। आगे बढ़ना शुरू करेंगे दोस्तों और यहाँ से हम लोग आप सभी के साथ अपनी आज की क्लास के जो हमारे क्विज के क्वेश्चन है उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला सवाल है, भारतीय वन सेवा की स्थापना कब हुई? 1850, अठारह 1860 या फिर अठारह तो चार ऑप्शंस हैं, आपको कमेंट में इसका आंसर बताना है, है ना। हमने डिस्कस किया है इंडियन फॉरेस्ट सर्विस, जिसके तहत अंग्रेज़ अधिकारी भारत में जंगलों से संबंधित अधिकारियों को चुनते थे, उसकी शुरुआत कब हुई है? चार ऑप्शंस हैं, जल्दी से आपको कमेंट करके बताना है। अगला सवाल है दोस्तों कि चाय के बगानों का काम करने वाला जो समुदाय था, वो हमारा समुदाय जो चाय के बगानों में काम करता था वो कौन से थे दोस्तों? मुरुकुला समुदाय हुआ, कोरवा समुदाय हुआ, संथाल समुदाय हुआ, ये सभी वो आदिवासी लोग थे जिनको आप देखते हैं कि चाय के बागों में काम करने के लिए मजदूरों के तौर पर रखा गया था। ऑप्शन डी हमारा बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि देहरादून के इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट में जिस वन प्रणाली का अध्ययन किया गया था उसे क्या कहा जाता है? तो आप देखते हैं कि देहरादून के अंदर आप देखते हैं कि इन लोगों ने एक नया तरीका निकाला था और इसको ही क्या कहा जाता है दोस्तों, वन प्रणाली के नाम से पुकारा जाता है, जिसको हम लोग वैज्ञानिक वानिकी के नाम से भी पुकारते हैं, जिसके तहत ये कहते हैं कि सीधे सीधे पेड़ लगाकर हमें क्या करना होगा, हमें फ़सलों का उत्पादन करना होगा, है ना। ऑप्शन बी जो है दोस्तों वो बिल्कुल सही बनता है। अगला सवाल है कि साल 1906 में imperial forest institute, India imperial forest research institute की स्थापना कहाँ हुई? तो साल 1906 में अंग्रेज़ों के द्वारा एक इंस्टीट्यूट को बनाया गया था जिसे इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट कहा जाता है, जिसमें जो बैंडिच व्यक्ति था, उसको उसकी अध्यक्षता दी जाती है और वो देहरादून में आप देखते हैं कि दोस्तों बनाया जाता है। सबसे अच्छे वन कौन से कहलाते थे? सबसे अच्छे वन जो थे, जिसमें सबसे उन्नत किस्म के हमारे पेड़ थे, उनको हम लोग आरक्षित वनों की कैटेगरी में पुकारते थे और भारत के लोग इनके अंदर नहीं जा सकते थे। भारत के लोगों का इसमें जाना पूरे तौर पर प्रतिबंधित था। साल 1865 के वन अधिनियम में संशोधन हुए, है ना? जो साल 1865 में अंग्रेजों ने वन अधिनियम बनाया था, जिसके तहत कुछ नियम बनाए गए थे जिसको बाद में बदला गया। कब कब उसको बदला गया? साल 1888 में और साल 1927 में दो बार आप देखते हैं कि इसमें संशोधन हुआ था। और इस साल 1878 के जरिए भारत के जो हमारे वो जंगल थे उनको तीन कैटेगरीज, आरक्षित वन, सुरक्षित वन और ग्रामीण जंगलों की कैटेगरी में बांट दिया गया था। तो दोस्तों यहां तक तो हमने आप सभी के साथ ये जो हमारे क्वेश्चंस रहे थे, है ना, उनको एक एक कर कर क्या किया है दोस्तों, डिस्कस किया है। उम्मीद करते हैं कि आपको हर एक बिंदु बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। क्वेश्चंस जो हमारे क्विज के रहे थे उसको डिस्कस किया। ये तो हमारी आज की क्लास का दोस्तों क्या था, आप देखते हैं कि लेक्चर नंबर हमने वन डिस्कस किया है। अब हमारी जो नेक्स्ट क्लास होगी वन्य समाज और उपनिवेशवाद, उसका लेक्चर नंबर टू हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में आप सभी के सामने रखेंगे। आशा करते हैं दोस्तों कि आप सभी लोग अपना ध्यान रखेंगे। आप लोगों से मुलाकात होगी इसी चैप्टर के लेक्चर नंबर टू में। आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।